इमेजिन करो छब्बीस हज़ार पे अगर दो परसेंट लोग भी कन्वर्ट हो रहे हैं तो आप इजीली इस नीश से अगर आप दस पंद्रह हज़ार का ट्रैफिक ले आते हो तो आप पंद्रह से बीस हज़ार डॉलर पर मंथ कमा सकते हो, जो कि दस लाख रुपए से भी ऊपर होता है। बट अगेन आप जब इस पे अपना ब्लॉग बनाओगे तो ऑब्वियसली आप बहुत ईजिली इस पर रैंक कर जाओगे, क्योंकि जैसा आप देख रहे हो लोग डेडिकेटेडली इसके ऊपर बात नहीं कर रहे, तो मतलब कंपटीशन कम है, कंपटीशन एग्जिस्ट नहीं करता है। ट्रैवल में लोग क्या समझते हैं कि मैं प्लेसेस वाले आर्टिकल्स लिख लूंगा या normal best places to visit या फिर बेस्ट होटल्स ये सब लिखूंगा तो मेरे को ट्रैफिक आ जाएगा। नहीं दोस्तों, ये काफ़ी कॉम्पिटिटिव होता है। हेलो गाइज, welcome back. दोस्तों जैसा कि आपको पता है, मेरी लास्ट वीडियो जो मैंने ब्लॉगिंग टॉपिक्स और ब्लॉगिंग नीशेस के ऊपर बनाई थी, उस पर आपने मेरे को काफ़ी सारा प्यार दिखाया, तो उसके लिए again thank you so much. आज मैं उसी वीडियो का पार्ट टू लेके आया हूँ। जैसा कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि अगर उस वीडियो पर अच्छा रिस्पॉन्स आता है तो मैं उसका पार्ट टू ज़रूर से लाऊंगा। आज उसी वीडियो का कंटिन्यूएशन है और मैं यहाँ पे पार्ट टू लेके आया हूँ ब्लॉगिंग नीशेस, जिस पे आप अपना ब्लॉग स्टार्ट कर सकते हो 2024 में, एंड वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिटेबल रहने वाला है। आप उन टॉपिक्स पे ब्लॉग बना के काफ़ी ईजिली, मतलब काफ़ी ईजिली तो नहीं, बट हाँ अगर आप कंसिस्टेंट रह के अपने सात आठ नौ दस महीने लगा के उस ब्लॉग पे काम करोगे देन डेफिनेटली आपको काफ़ी सारा ट्रैफिक अपने ब्लॉग पे देखने को मिल सकता है। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना ज़्यादा टाइम गवाए एंड बढ़ते हैं मेरी कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ एंड देखते हैं कि वो कौन सी ऐसी और ब्लॉगिंग नीशेस हैं जिन पे आप 2024 में अपना ब्लॉग बना सकते हो। आपके लिए राइट तरीका क्या होगा उन नीशेस पे काम करने का। तो एक बार पहले वो चार्ट देख लेते हैं, हमने जो चार्ट बनाया था कि कौन कौन सी ऐसी नीशेस है जिस पे आप काम कर सकते हो। तो हमने अपनी लास्ट वीडियो में बात करी थी रेसिपीज ब्लॉग के ऊपर, finance, stock market, crypto, credit card के ऊपर, न्यूज़ ब्लॉग के ऊपर, राइट, एस्ट्रोलॉजी के ऊपर एंड होम डेकोर के ऊपर। तो हमने कुछ पांच नीशेस के बारे में बात करी थी। आज हम इस वीडियो में किन टॉपिक्स, किन नीशेस के बारे में बात करेंगे, नीशेस और ब्लॉग टॉपिक्स, तो वो है AI, AI news, AI updates, software reviews and इसके साथ साथ आप deals, reviews, life time deal और ट्रैवल नीश के बारे में भी। सो, मैंने लास्ट वीडियो में आपको ऑलरेडी बताया था कि आप Keyword Research कैसे कर सकते हो। अगर आपको Keyword Research नहीं आती है तो आप वो वीडियो जाके देख सकते हो, उसमें मैंने Keyword Research के ऊपर और भी बताया है कि कैसे हम कौन-कौन से टूल्स यूज़ करेंगे। सो, मैं अगर स्टिल आपको फिर से बताऊँ तो आज की वीडियो में हम मॉज यूज़ करने वाले हैं। अगेन आप इसका फ्री ट्रायल लेके इसको यूज़ कर सकते हो। सेमरश यूज़ करने वाले, इसका भी आप फ्री ट्रायल लेके इसको यूज़ कर सकते हो, राइट। एंड इसके साथ साथ हम ऊबर सजेस्ट यूज़ करेंगे, गूगल ट्रेंड्स का भी यूज़ करेंगे एंड थोड़ा बहुत मैं आपको एचरेफ्स भी दिखाऊंगा और अच्छे से आपको अगर उस नीश के बारे में डेटा लेना है तो आप एचरेफ्स का भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। तो सबसे पहले बढ़ते हैं हम अपने गूगल ट्रेंड्स के ऊपर एक बार हम चलते हैं। गूगल ट्रेंड्स पे मैं आपको कुछ दिखाना चाहूँगा। आपको यहाँ पे सबसे पहले कंट्री सेलेक्ट कर लेनी है कि कौन सी कंट्री में आप काम करना चाहते हो, राइट। लेट्स सपोज अगर हम इंडिया सेलेक्ट करते हैं, यहाँ पे हम सर्च करते हैं एआई, राइट। तो जैसे ही आप एआई सर्च करोगे आप यहाँ पे देख पाओगे कि एक तो आपको ना ट्रेंड दिख रहा है, ठीक है, ये है पिछले दिन का, तो आप इसको कर लो एटलीस्ट 90 डेज का, ताकि आपको एक क्लियर आइडिया मिले कि क्या वो चीज़ विद टाइम ग्रो कर रही है या डिक्लाइन हो रही है। क्योंकि ब्लॉगिंग नीश या ब्लॉग टॉपिक चूज करने के लिए जितना इंपॉर्टेंट किसी भी ब्लॉग की सर्च वॉल्यूम को डिफाइन करना होता है, उतना ही इंपॉर्टेंट उसके ट्रेंड को डिफाइन करना भी होता है। क्योंकि जो सर्च वॉल्यूम वाला डेटा है ना, वो हिस्टोरिकल डेटा होता है। हिस्टोरिकल डेटा से मेरा मतलब है कि वो डेटा हर महीने जो होता जाता है उसको एक साथ जोड़ के एक एवरेज निकाला जाता है, तब जाके वो डेटा की सर्च वॉल्यूम, उस पर्टिकुलर कीवर्ड की सर्च वॉल्यूम बनती है, राइट। बट जो ट्रेंड है वो हमें एक्चुअली में रियल टाइम में बताता है क्या वो चीज़ें सर्च हो रही है या नहीं हो रही है। तो इसीलिए आपका गूगल ट्रेंड्स का यूज़ करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड गूगल ट्रेंड्स ही अपने में काफ़ी अच्छा टूल है जिसकी हेल्प से आप सारी Keyword Research कर सकते हो अपने ब्लॉग की, राइट। सो जैसे कि आप देख सकते हो कि मैंने 90 डेज इंडिया में एआई सर्च किया एंड इसमें भी आप कैटेगरीज को सेलेक्ट कर सकते हो कि किस कैटेगरी में आपको जानना है, राइट। अभी हम कैटेगरी नहीं सेलेक्ट करेंगे। आप यहाँ पे ये भी सेलेक्ट कर सकते हो कि आपको कहाँ का डेटा चाहिए, कहाँ का ट्रेंड देखना है, क्या आपको वेब का देखना है, इमेज का देखना है, आपको गूगल सर्च का देखना है, कि आपको गूगल शॉपिंग का देखना है या यूट्यूब का देखना है। सो कंसिडरिंग हम वेब में काम करते हैं तो हम वेब का देखते हैं, राइट। फिर यहाँ पे आपको यहाँ पे ग्राफ दिख जाएगा, जैसे कि आप देख रहे हो कि ये स्टेबल ही है, मतलब ट्रेंड इसका आउट नहीं हुआ है ए आई एज इन टर्म का। देन यहाँ पे आपको फिर देखेगा कि कौन-कौन सी सिटीज से, कौन-कौन से स्टेट से सबसे ज़्यादा ट्रैफिक आ रहा है। एंड इसके बाद जैसे ही आप और नीचे आओगे आपको यहाँ पे क्वेरीज मिल जाएंगी और टॉपिक्स मिल जाएंगे। तो टॉपिक क्या होता है कि क्वेरी का जो बड़ा टर्म होता है that is topic, right. So topic में जैसे कि आप देख सकते हो कि लोग इमेज क्रिएटर सॉफ्टवेयर के बारे में सर्च कर रहे हैं, कुछ स्पेसिफिक टूल्स के बारे में सर्च कर रहे हैं। नॉट जस्ट दैट, आप देख सकते हो लियोनार्डो एआई, ऐसे कुछ टॉपिक्स के बारे में वो सर्च कर रहे हैं। एंड अगर हम क्वेरीज की बात करें, एग्जैक्टली क्वेरीज की, तो यहाँ पे देखो कोई सॉफ्टवेयर होगा, रीमेकर, एआई फेस, इन सब क्वेरीज के बारे में भी लोग सर्च कर रहे हैं। यहाँ पे भी आप देख सकते हो कि आप राइजिंग मतलब जो बढ़ रहा है और टॉप, इनसे भी सॉर्ट कर सकते हो। सो, जैसे आप देख सकते हो जेमिनी के ऊपर लोग काफ़ी कुछ सर्च कर रहे हैं। एंड इसमें भी अगर हम क्वेरीज में टॉप में जाएं तो लोग image AI, free AI, AI generator, ऐसे सब चीज़ों को सर्च कर रहे हैं। सो, एक बार हमें क्या करना है, हमें इन क्वेरीज को भी खोलना है, राइट। आप इनको डाउनलोड भी कर सकते हो और यहाँ से देख भी सकते हो। जैसे कि आप देख सकते हो बिंग के बारे में लोग सर्च कर रहे हैं, बार्ड के बारे में सर्च कर रहे हैं एंड इमेज क्रिएशन के बारे में सर्च कर रहे हैं, इन सब चीज़ों के बारे में chat GPT, AI, Google AI, ये सब क्वेरीज सर्च कर रहे हैं। एंड अगर हम बात करें टॉपिक्स की, तो टॉपिक्स में लोग image editing software, Microsoft PowerPoint editing, इन सब चीज़ों के बारे में टॉपिक्स में सर्च कर रहे हैं। सो, हमें क्या करना है, हमें क्वेरीज के ऊपर सर्च अपनी करनी है। सो, हम एक, एक आध क्वेरी ले लेते हैं, जैसे ये रीमेकर वाली है, राइट। तो हमने इसको क्लिक किया। जैसे ही आप क्लिक करते हो आपको अगेन यहाँ पे दिख जाएगा कौन कौन से स्टेट से ये सब सर्चेस हो रही हैं। तो एक बार आइए हम इसको गूगल में ले चलते हैं। हम यहाँ पे गूगल डॉट कॉम खोल लेते हैं।
जैसे गूगल डॉट कॉम खुलता है, हम यहाँ पे एक बार ये कीवर्ड सर्च करते हैं एंड यहाँ पे गूगल से सजेशन लेते हैं कि लोग गूगल हमें क्या सजेशन दे रहा है। सो यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो गूगल हमें face swap free, face swap free photo ये सब हमें सजेशंस दे रहा है। तो एक बार हम फ्री फोटो वाले पे क्लिक कर लेते हैं। सो यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ हमें अभी के लिए ऑफिशियल वेबसाइट ही देखने को मिल रही है। सो, हम क्या करते हैं, एक बार मॉस का जो एक्सटेंशन है उसको ऑन कर लेते हैं। यस, तो जैसे कि आप देख सकते हो मैंने जब रिफ्रेश किया तो यहाँ पे हमको डी ए पी ए दिखने लग गया है। जैसे यहाँ पे एक वेबसाइट है, ये अगेन मेरे को एक टूल ही लग रहा है, एक बार चेक कर लेते हैं इसको। करेक्ट, ये जो है एक टूल वेबसाइट है। सो, यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, अगर आपको ब्लॉग बनाना है तो आपको करना क्या है, आपको ऐसे सब कीवर्ड्स को सर्च करना है, जैसे रीमेकर ए आई रिव्यू इन हिंदी जैसे लोग सर्च कर रहे हैं। सो, यहाँ पे आप देखोगे कि thirty eight D A right, and इसके बाद बहुत ज़्यादा लोगों ने लिख ही नहीं रखा है। आप यहाँ पे देख रहे हो किसी ने लिंक्डइन के ऊपर आर्टिकल लिख के बिना वेबसाइट के किसी ने इसका रिव्यू लिखा हुआ है, तो ऐसा आप भी कर सकते हो। एंड uh, अगर हम और देखें तो ज़्यादा रिजल्ट्स यहाँ पे है नहीं, तो इससे हमें क्या देखने मिलता है कि ज़्यादा लोगों ने इस बारे में बात ही नहीं कर रहे हैं। तो आप क्या कर सकते हो कि आप जब इस पे अपना ब्लॉग बनाओगे तो ऑब्वियसली आप बहुत ईजिली इस पे रैंक कर जाओगे, क्योंकि जैसा आप देख रहे हो लोग डेडिकेटेडली इसके ऊपर बात नहीं कर रहे, तो मतलब कंपटीशन कम है, कंपटीशन एग्जिस्ट नहीं करता है। तो आप अगर इसको टारगेट करोगे तो कहीं ना कहीं आपको हेल्प होगी। अब जैसे मैंने सिर्फ अगर रिव्यू सर्च किया तो रिव्यू में भी जैसा कि मैं देख सकता हूँ नौ डी ए की वेबसाइट आ रही है, राइट, एंड इसके साथ साथ देखो बाईस डी ए की वेबसाइट आ रही है, थर्टी वन डी ए की वेबसाइट आ रही है, मीडियम रैंक कर है, मीडियम एक फोरम है जिसमें आप भी जाके पोस्ट कर सकते हो। सो, जैसे कि आप यहाँ पे देखोगे deep deep tech startups dot in करके ये कोई ब्लॉग है, राइट, एंड इनका जो डी ए पी ए था वो सिर्फ नौ है, नौ का डी ए पी ए है। एंड आप देखो ये भी सिर्फ और सिर्फ जैसा कि मैं बात कर रहा था, इन्होंने अपना पूरा ब्लॉग ए आई के ऊपर बनाया हुआ है, ये सिर्फ ए आई के ऊपर बात कर रहे हैं। तो इसी सिमिलर टॉपिक के ऊपर आप भी अपना ब्लॉग बना सकते हो। एंड ये आइडिया था मेरा आपके लिए कि आप कैसे you know A I के ऊपर ब्लॉग बना सकते हो, किन टाइप के टॉपिक्स आपको कवर करने हैं, कहाँ से वो आपको टॉपिक मिलेंगे, राइट। अब जैसे हमें मिल गया टॉपिक एक, तो हम यहाँ पे अगर चलें एंड इसको सर्च करें कि इस पर ट्रैफिक वगैरह कितना आ रहा है, तो मैं आपको एचरेफ्स प्रीमियम टूल पे दिखाता हूँ, बिकॉज मेरे को लगता है कि ये टूल सबसे सही में डेटा हमें प्रोवाइड करता है। तो जैसे कि आप देख सकते हो इसका डी आर जो है एचरेफ्स का खुद का मेट्रिक होता है वो वन पॉइंट थ्री है, बट इसका अगर आप ट्रैफिक देखोगे तो छब्बीस हज़ार।
ट्रैफिक ये ब्लॉग ले रहा है। एंड अगर हम इसके कीवर्ड्स देखें तो देखो यहाँ पे सारे इसने जो कीवर्ड्स हैं वो एआई वाले टारगेट कर रखे हैं, जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि ये काफ़ी अच्छी नीश यहाँ पे हो सकती है। सो, ये देखो इन्होंने कैसे डिटेल्ड में आर्टिकल्स वगैरह लिखे हुए हैं हर एआई सॉफ्टवेयर के ऊपर, गूगल एडसेंस से मोनेटाइज कर रखा है, काफ़ी अच्छे खासे पैसे कमा रहे होंगे क्योंकि छब्बीस हज़ार का ट्रैफिक है एच कह रहा है, तो मैं मानता हूँ कहीं ना कहीं पंद्रह बीस हज़ार का तो ट्रैफिक रियल में भी होगा। एंड एआई में जो आरपीएम है गूगल का वो भी कम से कम डेढ़ से दो डॉलर तो होगा। तो ईजिली ये जो है वो महीने के डेढ़ दो सौ तीन सौ डॉलर अर्न कर रहे होंगे, कंसिडरिंग इनकी वेबसाइट कितनी नई है, मतलब बहुत ज़्यादा पुरानी वेबसाइट भी नहीं है और इनका ट्रैफिक अब जाके उठना शुरू किया। बैकलिंक्स भी इन्होंने सिर्फ छः बनाए, तो देख रहे हो आप कैसे सिर्फ छः बैकलिंक्स से ये छब्बीस हज़ार का ऑर्गेनिक ट्रैफिक ले रहे हैं। सो ऐसा आप भी कर सकते हो, आप भी कुछ ए आई रिव्यू वाली नीश में, ए आई न्यूज़ वाले नीश में अपना ब्लॉग स्टार्ट कर सकते हो। अभी कॉम्पिटिशन इसमें काफ़ी कम है क्योंकि लोग ज़्यादा अभी जानते नहीं हैं और लोग ज़्यादा अभी लिख नहीं रहे हैं इस टॉपिक के ऊपर। एंड इसको मोनेटाइज करने का एक तरीका और भी है कि आप इसमें अपना अफिलिएट लिंक लगा सकते हो, तो कोई भी अगर उस एआई सॉफ्टवेयर को खरीदेगा तो वहाँ से भी आपको पैसे मिलेंगे। अब बढ़ते हैं एआई सॉफ्टवेयर की जिसमें बात कर रहा था, सेम वे में आप क्या कर सकते हो, एआई सॉफ्टवेयर का रिव्यू भी कर सकते हो। अब से मैं यहाँ पे क्या सर्च करता हूँ, मैंने यहाँ पे एआई सर्च किया, ठीक है, और मैंने यूएस में ये सर्च किया। अब मैं अगर इसको इंडिया कर दूँ, राइट, एंड इंडिया करने के बाद मैं यहाँ पे चले जाऊँ व्यू ऑल में। व्यू ऑल में जाने के बाद मैं यहाँ पे लोएस्ट डी आर में यहाँ पे पाँच लगा देता हूँ और यहाँ पे इंक्लूड में रिव्यू लगा देता हूँ कि लोग जो एआई सॉफ्टवेयर का रिव्यू करें, जिससे आप अफिलिएट में कर सकते हो। तो ये दूसरा टॉपिक है हमारा। तो जैसे हम एआई रिव्यूज़ की अगर हम बात करें तो, तो यहाँ पे देखो आपको कितने सारे रिव्यू वाले कीवर्ड्स यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। एंड ये सेम रिसर्च जो है आप फ्री वाले टूल जैसे मॉज और इन सब में भी कर सकते हो। मैं अगर आपको करके दिखाऊं तो यहाँ पे भी आपको क्या करना है, जैसे आपको दिख रहा है यहाँ पे मेरा इंडिया और कीवर्ड लगा हुआ है, यहाँ पे मैंने एआई सर्च किया। एआई सर्च करने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको यहाँ पे सारे सजेशंस को व्यू करना है। एंड जैसे आप सारे सजेशंस को व्यू करोगे आप यहाँ पे देख सकते हो आपको यहाँ पे काफ़ी सारे कीवर्ड्स देखने को यहाँ पे मिलेंगे। और यहाँ पे आप चाहो तो अपना क्वेश्चन भी ऐड कर सकते हो जो रिव्यू वाला है, तो उससे आपको और अच्छे कीवर्ड्स वगैरह मिलेंगे। इंडिया में भी आप देख सकते हो कि हमें 1900 कीवर्ड्स के आसपास मिले हैं। अगर हम इसको यूनाइटेड स्टेट्स कर देंगे तो वहाँ पे तो और ज़्यादा हमें कीवर्ड्स देखने को मिल रहे हैं। जैसे कि आप देख सकते हो कि करंटली अभी एक लाख कीवर्ड्स हैं एआई के ऊपर। यहाँ पे भी अगर हम फिल्टर लगाएं कि डी आर पाँच से नीचे की वेबसाइट हमें दिखाए और उसमें रिव्यू वाला टर्म आ रहा हो, तो वो अगर मैं आपको दिखाऊं तो वो कुछ आ जाता है। कितने सारे सर्च वॉल्यूम है वो एक बार चेक कर लेते हैं।
यहाँ पे भी देखो कि 25 तो बहुत इजी कीवर्ड्स आपके लिए अवेलेबल है। इसमें क्या है कि डी आर पाँच से नीचे की साइड टॉप फाइव में रैंक कर रही है ए आई रिव्यू टर्म पे। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि कितना प्रॉफिटेबल हो सकता है ए आई सॉफ्टवेयर्स के बारे में लिखना, ए आई सॉफ्टवेयर रिव्यूज़ के बारे में लिखना। इनके लिए आप डील्स वगैरह भी लिख सकते हो, डील्स, लाइफ टाइम डील ऐसा। तो वो भी मैं आपको एक बार करके दिखाता हूँ। ये हमारी थर्ड नीश होगी जहाँ पे आप सॉफ्टवेयर्स के जितने भी सॉफ्टवेयर्स आते हैं, चाहे वो ए आई सॉफ्टवेयर हो या नॉर्मल सॉफ्टवेयर हो, उसकी लाइफ टाइम डील के बारे में आप लिख सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पे यूएस में लाइफ टाइम डील सर्च किया, करेक्ट, आप देख सकते हो कि एक हज़ार कीवर्ड्स यहाँ पे अवेलेबल है। अब यहाँ पे हम लोएस्ट डी ए में दस सेलेक्ट कर लेते हैं एंड यहाँ पे हम सर्च करते हैं। जैसे ही हम सर्च करते हैं आप यहाँ पे देख सकते हो कि पचास हमें ऐसे कीवर्ड्स यहाँ पे मिले हैं जिनकी लोग लाइफ टाइम डील सर्च कर रहे हैं। और एक्चुअली में ये कीवर्ड बहुत ईजी भी है। क्यों? क्योंकि टॉप फाइव में डी आर दस से नीचे की वेबसाइट रैंक कर रही है। तो अगर डी आर दस से नीचे की वेबसाइट टॉप फाइव में जा सकती है तो आपका भी एक नया बनाया हुआ ब्लॉग जिसका डी आर आइडियली जीरो होगा, वो भी स्लोली स्लोली जैसे जैसे आप काम करते जाओगे, जैसे जैसे आप थोड़े बहुत लिंक बिल्डिंग करोगे, आपका ब्लॉग भी डी आर दस हो जाएगा। एंड कहीं ना कहीं आप उन कीवर्ड्स को आ, उन कीवर्ड्स पर ब्लॉग लिख के इजीली अपने ब्लॉग को टॉप फाइव में रैंक करवा के ट्रैफिक ले सकते हो। एंड जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा है कि यहाँ पे काफ़ी सारे कीवर्ड्स हमें दिख रहे हैं जिसका डी आर जो है वो, जिनकी वेबसाइट का डी आर दस से कम है और वो टॉप फाइव में आ रहे हैं। सेम अगर मैं आपको यहाँ पे आ, कोई और टूल पे करके दिखाऊं, जैसे मैं अब आपको करके दिखाता हूँ सेमरश पे। अगेन जैसे हमने फ्री टूल्स की बात करी थी, तो फ्री टूल्स पे अगर आपको मैं करके दिखाऊं तो यहाँ पे हम जाते हैं कीवर्ड मैजिक टूल पे। <clears throat> जैसे हम कीवर्ड मैजिक टूल पे डाल जाते हैं, हमें यहाँ पे डालना है लाइफ टाइम डील। मैंने यहाँ पे यूएस में सर्च कर लिया है एंड यहाँ पे भी आप देख सकते हो कि एवरेज कंपटीशन जो है वो ट्वेंटी सिक्स है, राइट। तो हमें यहाँ पे क्या करना है कि इसको कर देते हैं वेरी इजी वाले, अगर हम फिल्टर लगाएं तो आप देखोगे कि यहाँ पे भी हमें ये तिरेपन कीवर्ड्स निकाल के दे रहा है जिसकी टोटल वॉल्यूम चौबीस सौ है। तो आपको जो है वॉल्यूम पे इतना ज़्यादा वो नहीं करना है कि यार वॉल्यूम तो बहुत कम है। इस नीशेस में जो मोनेटाइज करने का तरीका है वो होता है अफिलिएट से। अफिलिएट से आप ज़्यादा पैसा कमाते हो। जैसे मैं कहता हूँ हज़ार लोग आपकी वेबसाइट पे आते हैं, राइट, एंड हज़ार में से अगर मैं कहता हूँ बीस लोग भी वो सॉफ्टवेयर को खरीद लेते हैं जो कि खरीद सकते हैं, हज़ार में बीस इज हार्डली दो परसेंट कन्वर्जन, दो से तीन परसेंट कन्वर्जन यूएस में बहुत ईजिली आता है। तो आप क्या कर सकते हो कि लेट्स सपोज आपको एक सेल पे मैं कहता हूँ मिनिमम एआई सॉफ्टवेयर में बीस से पच्चीस डॉलर मिलता है। अगर आपने बीस सेल करी तो चार सौ से पाँच सौ डॉलर आप इतने कम ट्रैफिक में भी आप अर्न कर पाओगे। सो आपको क्यों जाना है डिफिकल्ट नीशेस में, ये सब इतनी इजी नीशेस में आपको दिखा रहा हूँ, इन पे आप अपना ब्लॉग इजीली बना सकते हो।
एंड अगर आपको ब्लॉग बनाना सीखना है तो मैंने ऑलरेडी पास्ट में काफ़ी सारी वीडियोस बनाई हुई हैं जहाँ पे मैं आपको एग्जैक्टली सिखा रहा हूँ कि अपना micro niche blog कैसे सेटअप करते हैं। वो वीडियो को जाके आप चेकआउट करो, आपको वहाँ से बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अब बढ़ते हैं हम हमारी फोर्थ नीश के ऊपर, जो कि है ट्रैवल। ट्रैवल की दोस्तों अगर मैं बात करूँ तो ट्रैवल भी काफ़ी इंटरेस्टिंग नीश हो सकती है। मैं यहाँ पे दोस्तों मैं आपको कुछ वेबसाइट्स दिखाता हूँ, जैसे ये है एक luxury hotel dot world, right. इस वेबसाइट के अगर मैं आपको ट्रैफिक वगैरह दिखाऊं तो अगेन दोस्तों जो होटल नीश है, जो ट्रैवल नीश है, ये सुनने में थोड़ी कॉम्पिटिटिव लग सकती है, बट जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ कि आप अगर सही कीवर्ड्स टारगेट करोगे तो कहीं ना कहीं आप इसमें ईजियर कीवर्ड्स को ढूंढ के अपना ब्लॉग बना सकते हो। आप इजीली ट्रैवल नीश में भी 100-200 कीवर्ड्स को अगर सेट कर लो, अच्छे से उन पे ब्लॉग लिखो, अच्छे से एक micro niche का ब्लॉग बनाओ। अब जैसे ट्रैवल में लोग क्या समझते हैं कि मैं प्लेसेस वाले आर्टिकल्स लिख लूँगा या normal best places to visit या फिर बेस्ट होटल्स, ये सब लिखूंगा तो मेरे को ट्रैफिक आ जाएगा। नहीं दोस्तों, ये काफ़ी कॉम्पिटिटिव होता है। आपको ये वाला ब्लॉग देख के लग सकता है यार इस पर कितना कॉम्पिटिशन होगा, इतना बड़ा ब्लॉग है। नहीं, मैं इसमें से भी आपको काफ़ी ईजी कीवर्ड्स अभी निकाल के दिखाऊंगा जिन पर आप ईजिली अपना ब्लॉग बना सकते हो और आपको बहुत मेहनत भी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि आपको सिर्फ 200 से 250 आर्टिकल लिखने हैं एक सिंगल टॉपिक के ऊपर। अब जैसे इन्होंने देखो, ये सिर्फ बात कर रहे हैं नॉर्मल होटल्स के बारे में नहीं, सिर्फ लग्जरी होटल्स के बारे में, जो कि बहुत ही नीश डाउन टॉपिक यहाँ पे है। तो एक बार हम इनके कीवर्ड्स की तरफ चल लेते हैं। मैंने इनके ऑर्गेनिक कीवर्ड्स पे क्लिक किया। मैं आपको अभी यहाँ पे पेड टूल इसलिए यूज़ करके दिखा रहा हूँ बिकॉज यहाँ पे डेटा बहुत अच्छे से दिखता है। तो फ्री टूल्स पे भी आपको सिमिलर डेटा देखने मिल जाएगा, बट ऑब्वियसली क्योंकि मेरे पास पेड टूल का एक्सेस है, दिखाने के लिए ये ज़्यादा बेटर वर्क करेगा। सो, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे मैं केडी डाल लेता हूँ 5, मतलब दो केडी पे हमें बहुत रिलाई नहीं करना चाहिए। ऑब्वियसली मैनुअल रिसर्च भी मैं आपको करके दिखाऊंगा, बट एक बार केडी सॉर्ट करने से क्या होता है कि एक अच्छा आइडिया मिल जाता है। तो यहाँ पे मंथली वॉल्यूम की अगर हम बात करें, सो मंथली वॉल्यूम हम 100 से 500 डाल देते हैं, क्योंकि स्टार्टिंग में आपको बहुत हाई वॉल्यूम वाले कीवर्ड्स को नहीं टारगेट करना चाहिए, वो वर्क आपके लिए नहीं करेंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि यहाँ पे 4000 कीवर्ड्स दोस्तों निकल के आए हैं। अब हम एक एक करके इन कीवर्ड्स के कंपटीशन को चेक करेंगे अच्छे से, राइट। अब जैसे कि आप देख रहे हो 5 star hotel Columbus Ohio, right. तो एक बार देख लेते हैं कि किन टाइप्स के वेबसाइट्स यहाँ पे रैंक कर रही हैं। ऑब्वियसली यहाँ पे कुछ बड़ी वेबसाइट्स आपको देखने को मिलेंगी, क्योंकि ऑब्वियसली होटल नीश थोड़ी कॉम्पिटिटिव तो है, बट वही है कि अब जैसे देखो ये वाला कीवर्ड मैंने सर्च करा, इसमें मेरे को कोई इजी कीवर्ड्स देखने को नहीं मिले, तो हम इस कीवर्ड को छोड़ सकते हैं, राइट। हम किसी और कीवर्ड की तरफ अगर बढ़ें, जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे हमें एक वेबसाइट मिली है जिसका डीआर है 18। एक बार इस वेबसाइट को चेकआउट करते हैं कि इस वेबसाइट ने एग्जैक्टली क्या आर्टिकल्स लिखे हुए हैं। देख सकते हो कितना सिंपल लुकिंग आर्टिकल है।
यहाँ पे इन्होंने होटल्स के बारे में बात करी है, फोटोज़ वगैरह लगाई हैं, और यहाँ पे भी ये जो है अफिलिएट से पैसा कमा रहे हैं, बुकिंग डॉट कॉम का अफिलिएट कर रहे हैं। यहाँ पे आर्टिकल ऑब्वियसली तीन हज़ार चार हज़ार वर्ड का है, बट क्योंकि इनका डी आर कम है, एक बार इनकी ना वेबसाइट को ओवरऑल हम एनालाइज करते हैं एंड देखते हैं कि किस टाइप के कीवर्ड्स यहाँ पे निकल के आ रहे हैं। तो हम यहाँ पे अगेन इस वेबसाइट का एच पे ही देखते हैं कितना डी ए वी वगैरह है और कितना ट्रैफिक ये ले रहे हैं। जैसे कि आप देख सकते हो 18 डी ए की वेबसाइट है, 2020 में ये वेबसाइट शुरू हुई थी एंड अभी तक ये ट्रैफिक ले रही है। दो इनका ट्रैफिक, ट्रैफिक अब डिक्लाइन हो रहा है, उसके पीछे कुछ ना कुछ रीज़न रहा होगा, मे बी गूगल के अपडेट्स वगैरह ऐसा कुछ रहा होगा। बट अगर हम इनके जाके कीवर्ड्स को देखें तो ये काफ़ी अच्छे अच्छे कीवर्ड्स पे अभी भी रैंक कर रहे हैं। एंड इस नीश में अच्छी बात क्या होती है, आप सिर्फ एडसेंस से पैसा नहीं कमाते हो, आप होटल्स वगैरह बुक करा के मोटी कमीशन अर्न करते हो। मतलब मैं अगर आपको बताऊँ तो जैसे एक होटल अगर कोई हज़ार डॉलर का बुक कर रहा है, मतलब तीन चार दिन का, वहाँ पे ये प्राइसेस बहुत नॉर्मल है। विदेश में इतने एक्सपेंसिव होना, फॉरेन ट्रैवल जब आप करते हो तो हज़ार डॉलर तीन चार दिन का आपका इजीली खर्चा आ जाता है होटल का। तो वहाँ पे आपको मिनिमम थर्टी से फोर्टी परसेंट कमीशन आपको मिलता है जो भी एग्रीगेटर अर्न करते हैं। मतलब लेट्स सपोज अगर हज़ार डॉलर में एग्रीगेटर ने तीन सौ डॉलर कमाए तो तीन सौ का आपको तीस परसेंट मिल जाएगा, जो कि ऑलमोस्ट सौ डॉलर होता है। तो इमेजिन करो छब्बीस हज़ार पे अगर दो परसेंट लोग भी कन्वर्ट हो रहे हैं तो आप इजीली इस नीश से अगर आप दस पंद्रह हज़ार का ट्रैफिक ले आते हो तो आप पंद्रह से बीस हज़ार डॉलर पर मंथ कमा सकते हो, जो कि दस लाख रुपए से भी ऊपर होता है। बट अगेन इतना भी you know easy नहीं होगा, आपको ऑब्वियसली दो सौ ढाई सौ आर्टिकल्स एक सिंगल टॉपिक पे अच्छे से Keyword Research करके देखने पड़ेंगे। तो जैसे यहाँ पे ये वाला कीवर्ड हमने पिक करा था, राइट, तो आप देख सकते हो कि ये वाला कीवर्ड यहाँ पे आ रहा है। अब अगर हम और कीवर्ड्स को देखें तो जैसे कि ये वाला एक कीवर्ड है, best places to stay in Cabo, तो इसको भी एक बार हम मैनुअली रिसर्च करके देखते हैं। तो यहाँ पे ऑब्वियसली ट्रिप एडवाइजर वगैरह आ रहे हैं, बड़ी वेबसाइट आ रही है, बट यहाँ पे छोटी वाली भी आ रही हैं। जैसे कि ये देखो कैबो विजिटर डॉट कॉम। अब इन्होंने क्या करा है, हाइपर लोकल नीश ब्लॉग बनाया। जैसा कि मैं आपसे कहता हूँ कि एक सिंगल सिटी का अगर आप ब्लॉग बनाओगे तो वो आपको बहुत फ़ायदा देगा। तो यहाँ पे देखो कैबो विजिटर, ये इनका डी आर कितना है, इनका डी आर ट्वेंटी सेवन है, राइट। एंड इन्होंने काफ़ी पर्सनलाइज्ड ब्लॉग बनाया है, आप भी ऐसा ब्लॉग बना सकते हो बिना ट्रैवल करे, आपको बस इनसे बेहतर फॉर्मेट में आ, लिखना है। तो इनका भी अगर मैं आपको ट्रैफिक वगैरह दिखाऊं, ये देखो ये शुरू हुआ था last year, not last year but November 2022 में शुरू हुआ था। तो ऑलमोस्ट इन्होंने अपने uh, डेढ़ दो साल के आसपास दिया है। आज इनके ब्लॉग पे आठ हज़ार का ट्रैफिक है। एंड ये ऐसे कीवर्ड्स पर रैंक कर रहे हैं जो कि हाई पोटेंशियल वाले कीवर्ड है। यहाँ पे आपको एडसेंस भी अच्छा पैसा देगा, अफिलिएट से भी जैसे मैंने आपको भी बताया कि अच्छे खासे आप पैसे कमा सकते हो। तो देखो यहाँ पे मैंने एक छः डी आर की वेबसाइट आपको दिखा दी जो आठ हज़ार का बहुत हाई क्वालिटी ट्रैफिक ले रही है। दैट इज इट आज की इस video के लिए। मैंने आपको आज की इस video में और ऐसी चार Low Competition niches बताई जहाँ पे आप अच्छा खासा पैसा कमा सकते हो कम से कम ट्रैफिक में। अगर आपको ये video पसंद आई है मेरे को नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए। अगर आप इसका एक और पार्ट चाहते हैं तो, क्योंकि ब्लॉगिंग नीश एक बहुत बड़ा टॉपिक है एंड मैं बहुत सारी वीडियोस बना सकते हो ऐसी Low Competition niches के ऊपर। अगर आप चाहते हो तो do let me know in the comment section. मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियोस में। एंड दोस्तों मैं आजकल कर रहा हूँ काफ़ी इंटरेस्टिंग पॉडकास्ट शार्क टैंक के गेस्ट के साथ, तो उसको भी देखना मत भूलिएगा। एंड अगर आपने मेरे यूट्यूब चैनल, मेरे क्लिप्स के चैनल को यूट्यूब पे नहीं सब्सक्राइब करा है, उनको सब्सक्राइब करिए। मेरे को इंस्टाग्राम और मेरे इंस्टाग्राम क्लिप्स चैनल पे फॉलो करिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में। Take care and bye bye.